सब्सक्राइब कीजिए हमारा channel Silver City Riders and bell icon को जरूर दबाएगा हमारा लेटेस्ट वीडियो अपडेट देखने के लिए।
Hello and welcome to my channel Silver City Riders. मैं स्वरूप, मेरे चैनल सिल्वर सिटी राइडर्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है। क्या टॉपिक है आप लोग तो थंबनेल में देख चुके हैं, फिर भी मैं आपको बता दूं कि क्या चीज़ डिटेल में आज मैं आपको बताने जा रहा हूं। आपको वीडियो आज दिखाने जा रहा हूं हेलमेट रिलेटेड में। हम लोग बाइक में हेलमेट पहनते हैं और उसको यूज़ करते लाते हैं, फिर उसके बाद घर के किसी कोने में छोड़ देते हैं। जो भी चीज़ है उसका एक मेंटेनेंस रहता है। तो आज मैं आपको बताने जाऊंगा कि एक हेलमेट को आप कैसे मेंटेन कर सकते हैं। लगभग मतलब ये मेरे पास दो हेलमेट है, अभी अभी नया एक ख़रीदा हूँ जो कि मैंने ब्लॉग में नहीं दिखाया। एक एक्सोर का है और एक है स्टड का। जब हम समर के टाइम में हम हेलमेट यूज़ करते हैं उसमें क्या होता है कि हम पसीने से डूबे हुए रहते हैं, ये सारे के सारे बाल के अंदर और ये फेस के अंदर, ये इसके अंदर, दाढ़ी के अंदर, बहुत सारे जगह पे पसीना रहता है। तो उसको स्वेट लेके वो क्या होता है, हम उसी के ऊपर उसी के ऊपर पहनने लगते हैं। तो वो क्या होता है कि वो आ, कुछ स्मेल आता है, बहुत अजीब सा बदबू आता है। तो उससे क्या होता है, उसके अंदर अगर रहते रहते जैसे कि बैक्टीरिया फॉर्मेशंस होते हैं और फंगस हो जाते हैं। मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे फंगस हुआ है। तो वो एक्चुअली देखा जाए तो अच्छा नहीं है। उसको कैसे आप आ, एक ट्रीटमेंट दें जो कि आपकी हेलमेट क्लीन रहे। तो पहली बात क्या है कि ये जो हेलमेट है उसके अंदर क्या होता है, स्पॉन्जेस रहता है, जैसे कि ये टाइप, ये तो मैंने अभी इसको खोल दिया है। ये क्या है कि इसके अंदर ये स्पॉन्जेस है, ये एक पैडिंग है इसके अंदर। तो ये पैड क्या होता है, जब पसीना आ जाता है ये एक अच्छे से आ, क्या होता है कि ऑब्जर्वर की तरह काम करता है। जो भी आता है ये ऑब्जर्व कर देता है। स्पंज का जो मटेरियल होता है, पानी आ गया, पसीना आ गया, उसी के अंदर रह जाता है। कभी कभार हमारा बारिश के अंदर भी जब कांच वगैरह थोड़ा खोल देते हैं तो उसके अंदर छींटे आ जाते हैं, कभी कभी वो भी ऑब्जर्व करके उसी के अंदर वो स्मेल भी आ जाता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, अगर आप समर में यूज कर रहे हैं, हफ्ते में कोशिश कीजिए कि इसको लेके ऐसे पैडिंग वगैरह खोल देना है, हल्का सा धूप सेकने के लिए। जब आपकी हेलमेट यूज नहीं हो रही है, मतलब लॉन्ग टाइम के लिए आप छोड़ दे रहे हैं इसको, तो आप कोशिश कीजिएगा कि इसको गीला ना छोड़ें, इसके अंदर पसीना होते हुए इसको ना छोड़ें। और गीला भी होने से फंगस होता है, तो गीला नहीं रहेगा तो फंगस नहीं रहेगा। ये वाला हेलमेट था नियॉन वाला, तो मुझे ये अच्छा लगा। थर्मोकोल है जो मोटा सा अंदर पैडिंग है, इसको थोड़ा बहुत धूप सेकने दीजिए। तो इससे क्या होगा, हीट होने से के अंदर से गीलापन चला जाएगा। तो ये रहा शॉर्ट पीरियड के लिए, मगर मैं बताने जा रहा हूँ अभी क्लीनिंग। ऐसे तो देखा जाए बहुत सारे परफ्यूम आते हैं, स्प्रे कर देते हैं, उसके बाद बहुत सारे लिक्विड केमिकल्स आते हैं क्लीन करने के लिए। मैं आपको सबसे इजीली बात बोलता हूँ, बहुत सी इजी बात है। अगर आपके पास दो हेलमेट हैं, उसको आप स्वैप करके चला रहे हैं, कोशिश कीजिएगा कि एक हेलमेट को वॉश करके लॉन्ग पीरियड तक रखें। आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं। हेलमेट को क्या करना है आपको, हर सिक्स मंथ में एक बार को क्या करना है, पैडिंग खोल देने हैं। और उसके बाद आपको क्या करना है, बकेट में थोड़ा कपड़े के लिए जितना सेफ्टी हो उतना, तो उसमें थोड़ा गर्म पानी के साथ, लूकवार्म के साथ, धीमा गर्म पानी के साथ थोड़ा इसमें इजी, जो कि स्वेटर वगैरह मतलब आप साफ करते हैं वो बहुत सेफ रहता है, तो इसी के हिसाब से वो भी हाइजीनिक रहता है। उसमें थोड़ा बहुत कंफर्ट डाल दीजिएगा, पंद्रह मिनट की छोड़ने के बाद रब कीजिएगा अंदर, फिर उसके बाद दो तीन बार वॉश करके उससे जितना भी मैला पानी चला गया के अंदर से जो भी बदबू है वो चला जाएगा। तो धूप में थोड़ा सुखा दीजिए। तो इसके बाद क्या होगा कि उससे जो भी बैक्टीरिया थी वो खत्म, और जो भी स्मेल है बहुत बहुत सही खुशबू आती है, बहुत कंफर्ट लगता है। कल ऑफिस गया था, जब लेके आया इतना बदबू बास मार रहा था, मतलब लगा कि यार सही में इस इससे बेहतर ही इसको फेंक दूं, इतना मतलब बास फैला रहता है। अभी रेगुलर बारिश भी हो जाता है, बारिश के साथ पसीना बहुत चिपचिप, जैसे मैंने बोला आपको वॉश करके आप सुखा दीजिएगा, फिर देखिएगा इसके अंदर बहुत कंफर्टेबल हो जाता है, आपको पैडिंग वगैरह भी सही रहता है। छह महीने में एक बार वॉश कीजिएगा, रेगुलर वॉश मत कीजिएगा, खराब हो जाएगा। दूसरा मेरा ये वाला हेलमेट आपको दिख रहा होगा कि नहीं, मगर मैं आपको दिखा दूं, ये जो स्पॉट देख रहे हैं ये व्हाइट, ये वाला, ये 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 अंदर तक थोड़ा थोड़ा, तो ये फंगस हो गया है because of मैंने इसको यूज करना बंद कर दिया। हाँ ये वाला देखिए, इधर भी देख रहा है, देखिए तो आपको शायद दिख रहा होगा नहीं, देखिए व्हाइट व्हाइट दिख रहा है। जब इनहेल करते हैं ना, ये भी आपके अंदर चला जाएगा, हो सकता है आपका इन्फेक्शन हो जाए। तो अभी ये मजाक भी बात नहीं है, बहुत सारे लोगों को ऐसे बोलते हैं हाँ क्या है भाई, इससे क्या हो जाएगा। कुछ कुछ लोगों को सांस लेने में मतलब कोई डस्ट या एलर्जी की प्रॉब्लम होती है, तो उन लोगों के लिए खास मैं बोल रहा हूँ, ये चीज आप ध्यान में रखिएगा। हेलमेट को अगर गीला है उसको पैडिंग पूरा खोल दीजिए, पंखे के नीचे सुखाइए। अगर धूप वगैरह नहीं आ रही बारिश के टाइम में, जैसे मैंने बताया हफ्ते में एक बार उसको पैडिंग खोल के धूप सेक लीजिए, तो आपकी हेलमेट में जो है बदबू है, फंगस वगैरह जो है चला जाएगा। और एक बात मैं बोल दूं, अगर इस टाइप की हेलमेट कपबोर्ड में इसको रखना जा रहे हैं या लॉन्ग टाइम के लिए आप सेफ साइड में बैग में पाउच में जो भी है उसको पैक करके रख रहे हैं, उसके अंदर एक सिलिका जेल छोड़ दीजिए हेलमेट के अंदर, तो जो भी नमी है वो सोक कर लेगी। आपको याद होगा सिलिका जेल कौन सी वाली बात है, व्हाइट वाली पाउच, उसके अंदर छोटे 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 कांच की गोली तरह जो आती है वो, और उसको हम कैमरा बैग के पाउच में रखते हैं, जैसे वैसा ही है, मतलब आप उसी को हेलमेट के अंदर रखिए तो आपकी जो मॉइस्चराइज है वो भी चली जाएगी। बस सिंपल सा फंडा है, अगर इसको आप करेंगे तो आपकी हेलमेट की लाइफ जो है वो बहुत आगे जाएगी, नहीं तो करेंगे तो <laughs> बदबू है वो वो आती रहेगी। ये एक ट्रीटमेंट है, जिस ट्रीटमेंट के अंदर आप अगर इसको करेंगे तो आपकी हेलमेट जो है वो पहनने के लिए अच्छा लगेगा। अगर आपके घर वाले से कोई आपसे मांग के ले जाएगा कि भैया थोड़ा आपका हेलमेट दो, वो अगर अपने सर पे अगर डाल देगा तो जो बदबू आता है, अगर एक बार आपका आकर बोल दिया तो आपको सही में बुरा लगेगा। आपका भैया क्या हेलमेट आप साफ नहीं रखते, क्या बदबू आ रहा है। यह एक चीज़ मेरे साथ भी हुआ था। आज दो दिन अच्छा सा कड़वा धूप था, मैंने इसलिए ये सारे के सारे पैडिंग्स खोल के सुखा दिए थे। आज बहुत सही में स्मेल आ रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। आज का टॉपिक यही था, आपके जो हेलमेट्स है वो कैसे साफ रखें और उसको कैसे क्लीन करें। आपकी हेलमेट जो पैडिंग है वो एक्चुअली वो वॉशेबल है, मतलब ये नहीं है कि आप रेगुलर वॉश करो, ऐसा नहीं है। जो मैंने बताया, हफ्ते में एक बार धूप सेक लो, छः महीने के अंदर एक बार आप थोड़ा वॉश कर लो, बस खत्म। स्पिरिट, सैनिटाइज़र और परफ्यूम, डिओ स्प्रे, अगर इसको आप यूज़ करेंगे तो ये ज़्यादा हेल्पफुल हो, हो जाएगा फंगस क्रिएट करने के लिए। मतलब वो थोड़ा गीला होता है, अगर उसके अंदर गीलापन हो गया तो वो फंगस भी क्रिएट कर सकता है। तो फंगस होने के बाद धीरे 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 वो रुई रुई की तरह, वाइट की तरह रुई आ जाएगी, वो वो भी अच्छा नहीं है। तो इसको आप थोड़ा ध्यान में रखिएगा, आपकी हेलमेट ज़्यादा लॉन्ग टाइम लॉन्ग पीरियड तक चलेगी। तो इतना था आज का टॉपिक। होप सो आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, कमेंट सेक्शन में कमेंट दीजिए। देखना ना भूलिएगा Silver City Riders. Have a safe drive and always your helmet and take care of your helmet. Bye.